यह नोकिया 5710 एक्सप्रेस वालियो यह एक फीचर फोन है लेकिन काफी अलग है इसलिए क्यूंकि यह built-in earbuds के साथ में आता है तो मुझे नहीं पता कि आज की तारीक में लोग इसे खरीदना पसंद करेंगे लेकिन इसका जो में अट्रेक्शन है वो है built-in earbuds यह 4G स्मार्टफ काफी बढ़िया क्वालिटी है नोकिया का फोन है तो नाचुरली जो बिल्ड़ फिनिशिंग है यह भी काफी बढ़िया रहेगी तो यह है हैंसेट और इस शेक्शन में यह है क्विक स्टार्ट गाइड यह एडप्टर दिया हुआ हुआ है माइक्रो यस्भी पोट के साथ है बिल्ट इन होता है तो सबसे पहले तो जो बैटरी है उसे आपको यहां पर दालना है यह जो भाग है यह पूरा का पूरा भाग इस परकार से निकल जाता है स्लाइडिंग मेकानिजम भी इस जो बैक कवर है इसमें दिया हुआ है क्वालिटी काफी बढ़िया है तफ है और यहां पर अंदर देखिए आप दो सिम यूज़ कर सकते हैं नानो सिम और माइक्रो एजडी कार्ट का भी ऑप्शन दिया हुआ है फिलाल मैं इसमें एक सिम मैं लगा देता हूं ये इस प्रकार से आपको अटाच करना है अब है अचैज होगया है और यह स्लाइड करके इस प्रकार से जो काफ़ी इंप्रेसिव हैं इसे मैं करता हूँaters समय के बाद मैं इसमें का फोन यूज़ कर रहा हूं नॉक्या फोन और यहां पर भी बटन्स दिया हुआ है यह देखें तो entertainment के हिसाब से भी काफी अच्छा है लेकिन देखते हैं कि यह जो फोन है यह क्या क्या कर सकता है तो यह देखें यह option मुझे दिख रहा है मैं इसका setup कर लेता हूं TWS को मैं यहां से connect कर सकता हूँ initially जब आप setup करते हैं तो आपको यह option दिख जाएगा इन्हें मैं बहार निकालता हूँ यह देखें इसने इसे detect कर लिया है setup हो चुका है तो यह जो earbuds है इने में पहन लेता हूँ अब यह जो earbuds है यह plastic का बना हुआ है और इस पर कोई भी silicon cap नहीं है तो इतनी अची तरीके से मेरे कानों में तो fit नहीं हो रहा है यह खास करके जो left earbud है यह इतना stable नहीं है काफी आसानी से गिर रहा है में खास करके prefer करता हूँ कि जो earbuds है वो silicon cap के साथ आए यहाँ पर देखिए icon है मतलब कि जो earbuds है वो connected है इसका जो audio है यह मैं बाद में चिकरने वाला हूँ फिलाल यह देखिए यहाँ पर facebook का option दिया हुआ हूआ है और यह game है snake game radio का option दिया हुआ इसमें built-in radio है internet पे जाके और फिरा mini browser है वैसे आज के तारिक में ज़्यादा करके लोग बढ़िया quality के smart phones खरीते हैं तो मुझे नहीं रखता है कि यह जो phone है काफी लोगों को पसंद आने वाला है अफकोस यह जो earbuds है जो कि इसके साथ में built-in है एक unique चीज़ है अगर ऐसा कोई normal smart phone में होता तो शायद लोग काफी लोगों से खरीते हैं तो इस पर browsing करना बहुत ही मुश्किल है actually मैं इससे भाहर आ जाता हूँ और अफकोस इसे आप calling के लिए use कर पाएंगे यह दिखें फीचर फोन है और sound quality के अगर बात करें तो उसके लिए मैंने एक तो browsing ट्राइ किया जो MP3 से download करने के लिए impossible था तो best option यह था कि मैंने मेरे पास MP3 files थे उन्हें मैंने microSD card में दाला है और उसे मैंने इसमें दाला है और उसके बाद में मैंने इसका audio सुना audio की quality काफी बढ़ि 5 out of 5 की rating काफी बढ़िया है तो यह जो फोन है आप music के लिए use कर सकते हैं लेकिन जैसा कि मैंने कहां आपको microSD card में जो गाने है वो दालना पड़ेगा on the move आप कभी भी audio सुन पाएंगे plus इसमें आपको phone functionality भी मिल जाता है अब यह जो फोन है किसके लिए है उन लोगों के ल जादा करके लोग smartphone खरीदना पसंद करते हैं क्योंकि जादा करके जो लोग है यह Facebook हो या फिर YouTube हो Shots, Insta के Reels इन पर जादा active है और वैसे type के quick content लिखते हैं तो वैसे type के लोगों के लिए यह phone नहीं है वैसे इसका जो pricing है इसमें आपको एक बढ़िया quality का यह बढ़ आ सकता है specs की बात करें तो 2.4 इंचिस का display है dedicated music buttons दिया हुआ है जो की काफी बढ़िया है display की quality ओके type की है rear camera दिया हुआ है with flash यह one year replacement guarantee के साथ में आता है camera की जो quality है no good और इसे as a wireless FM या फिर MP3 प्लेयर की तरह भी यूज कर सकते हैं battery life भी आपको काफी इस पर बढ़िया मिल जाएग वसन भी काफी हलका है अगर आप यह product खरीदना चाहते हैं इसका pricing है 4999 रुपीज लिंक मैंने video के description में दिया हुआ है तेखते रहे हैं